नमस्कार साथियों की फैक्ट मैं आप सभी का स्वागत है उमीद करता हूँ कि आप सभी लोग बहतर होंगे सभी सनातनी और राष्टवादी भाई बैनों से अपील लेगी कि चैनल को सब्सक्राइब करिएगा वीडियो को लाइक करिएगा और अधिक सदिक लोगों तक से अ करिएगा दोस्तों आम आदमी पाटी और अरविंद केजरिवाल का बचना बहुत मुस्किल होता जा रहा है और कई सारे मायनों में बचना मुस्किल होता जा रहा है आम आदमी पाटी में इस तीफों का दौर चल रहा है पूरी तरीके से दिल्ली के अंदर भगदर मची हु पे जिस पे कोट ने संग्यान लेते हुए आम आदमी पार्टी के संयोजक के तौर पे अरविंद केजरिवाल को नोटिस जारी किया भारत के इतिहास में आज तक कभी किसी पार्टी को घोटाले का आरोपी मतलब किसी पोलेटिकल पार्टी को घोटाले का आरोपी नहीं बनाय और ED के मामले में आम अदमी पार्टी को रोपी बना दिया गया है और जो लोग भी सराब घुटाले में रोपी हैं उन में से आम अदमी पार्टी का नंबर है अरभिंद केज्रिवाल का नंबर है 33 तो इसी पर चर्चा करेंगे कि कौन-कौन पार्टी छोड़ करके चला गया और भविस्व में बहुत सारे नेताम आदमी पार्टी छोड़ने वाले हैं कि अब लोगों को पता चलने लगा है धीरे-धीरे कि अर्विंद केज्रिवाल का कोई फ्यूचर नहीं है यह जूठा आ आनंद सहीद कई नेता बीजेपी में सामिल हो गए यह वही राजकुमार आनंद हैं जो सेस्टी मनिस्टर थे और इन्हों ने कहा था कि सेस्टी कल्यांड बोर्ड में भी आम आदमी पार्टी और अर्विंद केज्रिवाल ने घोटाले किये हैं इसमें भी गड़बडियां की हैं बहुत सारे इन्होंने आरोप लगाये थे जबकि अर्विंद केज्रिवाल एक तरफ भगत सिंग की फोटो और दूसरे तरफ डाक्टर अमेटकर की फोटो लगा करके बड़ी-बड़ी सियासी बाते करते हैं और जब फंस जाते हैं तो कह देते हैं तो फलाने वालों का काम है कौन-कौन नेता हैं जिन्होंने छोड़ दिया उनको देखते हैं सबसे पहले देखे एक हैं पूर विधायक राजकुमार आनंद जिनको पार्टी से निकाल दिया था बाद में अर्दिन केज्रिवाल ने और उन्होंने पार्टी छोड़ी फिर उसके बाद उनकी सदस्ता भी रद्ध हो गई थी यह बसपा में चले गए थे बसपा से चुनाओ भी लड़े इस बार का लेकिन अब यह भाजपा में आ गए हैं अब और कौन-कौन है इसके साथ सीटिंग में मिले करतार सिंग तमर ने भी आम आदमी पार्टी को छोड़ दिया है रतन पार्टी छोड़ दिया और वीजेपी जोईन कर लिया तो भगदर मत चुकी है क्योंकि अब सबको पता चल गया कि नाओं में छेद हो चिकवा है लेकिन जो असली बात है वो दूसरी तरफ केजरिवाल बने आरोपी नंबर 37 तो 38 कौन दिल्ली सराव घोटाले में एडी की स कारशीट में बड़े खुला से सीम को लेकर के क्या क्या कहा गया अरविंद केजरिवाल जो अब तक कहते थे ना कि सबूत महीं मिला है 45 करोन के सबूत को इस्टेबलिस कर दिया है एडी ने कोर्ट के अंदर और चुकी वो 45 करोन आम आदमी पार्टी के चुनाव परचार के ये खर्च हुए थे इसलिए एडी ने जब आम आदमी पार्टी को आरूपी बनाया तो उसको कोट में संग्यान में लिया और अब जो नोटिस जारी हुआ है वो अरविंद केजरिवाल के लिए इंडिविजबल नहीं है आम आदमी पार्टी के संयोजक के तोर पर चारी कोई है जो ये घोटा लेकि नहीं अब पार्टी भी तो अब अर्विंद केजरिवाल दो तरफ तो आरूपी हैं एडि़ी और सीब्याई में अब ये तीसरे आरूपी बन चाएंगे तो तीसरे आरूपी बन जाएंगे किसमें पार्टी के संयोजक के तोर पर ग्तरों देखिए अक्बार कया लिखते हैं? अक्बार लिखते हैं कि आपको मिला समन, आपको क히जरिवाल को नहीं, आपको मिला समन जेल में बंद केजरिवाल के लिए अब तक की सबसे बड़ी मुसीबत बना डिली एक साइट पैल्सी केस में पार्टी के सर्वाइबल पर भी आफ़त आ गई है अगर यह प्रूफ होता है दोस्तों तो आप मान लिजेगा कि आम आदमी पार्टी खतम मतलब इसकी जो पार्टी की मानता है वही खत्म हो जाएगी हलाकि यह जब खबर आई तो उसके बाद आम आदमी पार्टी की बड़े-बड़े नेता जैसे आतिसी मालेना संजय सिंग यह लोग बखला गए बाप बाप क्या करना हलाकि संजय सिंग के बारे में कोई पता दूँ संजय सिंग अपना पुलिटिकल रास्ता खोज रहे हैं औ किसी तरीके से समाझ वादी पार्टी में अज्यच हो जाओं तो मेरा कल्याण हो जाएगा और संजय सिंग उत्तर-प्रदेश की राजनीतीकरना चाहते हैं दिल्ली की राजनीती छोड़ना चाहते हैं उत्तr-प्रदेश से आते बीए सुल्तानपूर देखे अग बार फिर क्या लिखता है कि एसा पहली बार हुआ है जब आम आदमी पार्टी को दिल्ली आपकारी निती से जुड़े मनी लॉंडरिंग केस में संबन जारी हुआ अब तक तो अर्विंद केजरिवाल वताओं मुख्यमंत्री आरोपी बने थे अब इनके संयोजक को भी मुकदमा लड़ना पड़ेगा अचा जो इडी ने जो चार सिर्ट दाखिल की थी उसमें अदालत ने 12 जुलाई को पेस होने को कहा है अर्विंद केजरिवाल और मनी सिसोधिया जेल में अभी तक संजय सिंही इस मामले में जमानत पे बाहर है दिल्ली के पुरूप सिर्फी भी डाले हुए हैं अब सुप्रीम कोड क्या करता है उसे सिर्फी पे वो देखने वाली बात होगी अर्विंद के जिरिवाल पर पहले से ही ईडी और सिब्याई के तरफ से किस्चलाया जा रहा है आपका नेता होने के कारान अलग से मुसीबत खड़ी हो गई है एक नोट होती उसको फाड करके आधा आधा दे दिया जाता है जैसे हवाला का पैसा उठाना होता है वो दोनों नोट मैच कराता है और उसको पैसे दे देता है अब थोड़ा और एडवांस तरीका आ गया है जो नोट का सिरियल नंबर होता है वो दोनों को भेज दिया जात जिसको भेजा था बिनोच चौहान को बिनोच चौहान के मोबाइल से सारा डेटा निकाल लिया गया है और ये बिनोच चौहान ही गोवा के चुनाओं में एक बड़ा आरूपी है जो हवाला के जरी ये पैसा पहुचा रहा है तो जो अर्विन के जिरिवाल कहते तो एक को पैसान है के जरीवाल जी अच्छा दूसरी मुसीवत और आया मादमी पाची के उपर या कह सकते हैं के जरीवाल के उपर इनकी पत्नी ने कोट के अंदर की वीडियो रिकॉर्डिंग करके अपने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे डाल दिया था इसको ले करके कोट ने सं प्रंकी कोट में भी चले अब इस मुद्दे पर जो जिस जस्टिस ने राउज अन्य कोट के अर्विंद के जिवाल को जमाना दे थी जिनका नाम नयाय बिंदू था खुदी नयाय बिंदू था उनको फिर से एक हजार पन्ने की नहीं 200 पन्ने की जो एटी की सप्लिमेंटर हैं उस पर बहस करके निरने देना उसका यह नहीं होता है काम कि नहीं नहीं हम सबूत नहीं देखेंगे नहीं पढ़ेंगे हमारे पास टाइम नहीं हम तो आईसे ही जमानत दे देंगे फैर अदालत का नया समानाम आदमी पार्टी को जा रही हुआ पार्टी संजोर गया नहीं नेता के नाते सारी बातों के लिए उनको जिम्मिदार माना गया है इसलिए उनके लिए बड़ी मुसीबत है अब देखिए यहीं नहीं अब अब जब पार्टी आईगी इस दाहरे में इस पार्ट का सबसे इंट्रेस्टिंग चीज क्या है कि जब पार्टी दाहरे में आती है तब अरविंद केजरिवाल इस सिर्फ नहीं अब इनके जो कैसियर हैं वो भी फसेंगे आम आदमी पार्टी के जो गोवा के प्रभारी रहे हैं या जो भी प्रदे सद्यक्ष रहे ह वो भी फसेंगे और साथ आठ बड़े नेताओं से जो गोवा के हैं उनसे इडी पहले ही पूस्ताच कर चुकी है और उसमें से कई सारे लोगों ने बताया भी है कि हमको पैसे मिले थे अब आप खुद सोचिए जहां डेली नोटंकी होती है एक चीज और आपको अपडेट बता दूँ अभिसेख मनु सिंग्वी को कांग्रेस राजसभा बेजने के लिए ततपर है कि किसी भी तरीके से राजसभा बेजा जाए क्योंकि प्रधानमंतिर नन्मोदी ने एक बात कही थी कि छोड़े कोई भी नहीं जाओगे अब राहुल गादी और कांग्रेस पार्टी को ये लगता है विया अविसेख मनु सिंग्वी को राजसभा बेजना बहुत जरूरी है अगर जैसे एक बात होती है नहीं कि भाई जब आपको समझ में आ जाए कि भाई ये वाला यहां पर बहुत इंपोर्टेंट है बहुत कामका है क्योंकि पहले कभिल सिब्बल इनके बहुत कामके थे तो कपिल सिब्बल को इन लोगों ने छोड़ा कपिल सिब्बल को छोड़ा तो कपिल सिब्बल समाजवादी पार्टी से रासभा सांसर चले गए तब वो समाजवा अब इस मामले में याद रखिएगा अरबिन केजिरिवाल जितनी बी केश लड़ते हैं यह सब सरकारी खजाने से वकीलों को पे होता है, कि कि सीटिंग मुख्मंतरी है, और टेक्स्पेयर का पैसा पे होता है, कोई आमादमी पाटी इनका पैसा पे नहीं कर रही है, एक तरफ अब इस चीज का भी आकलन करिएगा, कि किस तरीके से इस देश में यह भी एक इस केम च द्रिवाल और अर्भिन के द्रिवाल के वकीलों में कौन सी ऐसी चीज है कौन सी ऐसी खुबसूरती है कि अदालतें दो दिन चार दिन में इनके मामले पर तुरंत सुनवाई कर देती हैं तुरंत यहां पढ़ गया कोट में वहां पढ़ गया कोट में हाई कोड सुप्रीम प्रोसा उठने लगता है सामान निविक्ति का जब मजबूत और पैसे वाले लोग इस तरीके की हरकतें करते हैं आदालतों के अंदर तो आदालतों को इस पर भी विचार करना चाहिए हलाकि 12 को इनको बुलाया गया है एक मामले में 25 तक जेल में रहेंगे एक मामले में 15 तक के तोर पर हुलाया गया है और यह मुसीबत बड़ी है आप एक बात मान करके चलिए कि अगर सबूतों के आधार पे और उसके मेरिट और बहस के आधार पे मामला चलेगा तो अर्विंद के जरिवाल को कम से कम सात साल की सजा होगी इस पूरे मामले में और पार्टी फंस्त के फरार होंगे अब केंद्र सरकार से भी एक सिकायत है सिकायत क्या है दिल्ली में इस समय प्लिटिकल क्राइस से चल रहा है आम आदवी पार्टी और अर्विंद के जिरिवाल को मुख्यमंतरी के पत से बर्खास करके वहां पर राश्च्पती सासन लगा देना चाहिए क्योंकि अदालते और एडिट सीवियाई जो काम कर रही है करी रही है जो दिल्ली का संबैदानिक संकट है उस पर एलजी सहाब को त्वरित संगयान लेने की जरूरत है क्योंकि एक प्रदेश का मुख्यमंतरी जेल के अंदर बंद है तो प्रदेश कैसे चल रहा है इस बात का जबाब भी जनता जानना चाहती है तो आर्बिंद केजरिवाल की मुसीवितें कम होने के बजाए बढ़ती जा रही है बाकी देखते हैं इस मामले में क्या होता है आप लोगों को इस वीडियो के माध्यम से मैं बताऊंगा कि कौन-कौन से सबूत मिले हैं उसका डेटा ह है मेरे पास वो किसी दूसरी वीडियो में मैं बताऊंगा हलाकि बहुत सारे लोग इसे मैं जुड़े हुए हैं सभी लोगों का बहुत-बहुत धन्यवाद अगर आपको वीडियो एनलैसिस और फैक्स पसंद आते हैं चैनल के तो चैनल के लिए कंट्रिब्यूट भी आप डोनेट कर सकते हैं लाइक करिएगा अधिक से अधिक लोगों तक सेर करिएगा लोगों को प्रेजित करिएगा कि उस चैनल को सब्सक्राइब करें और राष्टवादियों को मजबूत करें जै हिंद जै भारत जै सिल्गा